दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बात करना चाहूँगा CoinBazzar App के बारे में। CoinBazaar application best numismatic application है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे coins, note, medals, British India के नोट, रिपब्लिक इंडिया के notes, error coins, British India के कॉइन्स, ये सारा कलेक्शन वहां पर अवेलेबल है। तो अगर आप एक कॉइन कलेक्टर हैं और आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए रेयर कॉइन्स और नोट, तो आप CoinBazzar application को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल iconic India में। और दोस्तों, जैसे कि मैंने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने बताया था कि मैं जल्द ही पाँच रुपए के Jagathguru Sree Narayana Gurudev के सभी डाई variety coins को एक एक करके कवर करूंगा, क्योंकि इसमें चार अलग अलग तरह की डाई variety देखने को मिलती है और इसमें कुछ डाई variety ऐसी है जो बहुत ज़्यादा रेयर और ख़ास है। तो सबसे पहले जो स्टेनलेस स्टील में रेयर डाई variety आती है, तीन अलग अलग तरह की डाई variety देखने को मिलती है। उसमें पहले डाई variety कवर करता हूं मैं, जो कि Both side mule coin है। उसके बाद बाकी की डाई variety कवर करूंगा, फिर उस रेयर कॉपर निकल के सिक्के के बारे में बताऊंगा जो सबसे महंगा है। ये तीन सिक्के आप देख रहे हैं Jagathguru Sree Narayana Gurudev के 2006 में बनाए गए। स्टेनलेस स्टील के सिक्कों का वजन जो है वो है 6 ग्राम। कॉपर निकल के सिक्कों का जो वजन है वो है 9 ग्राम। अब यहां पर आप देखेंगे इस कॉइन होल्डर पे लिखा है नॉर्मल स्टील, यानी ये वाला जो कॉइन है ये Jagathguru Sree Narayana Gurudev का नॉर्मल कॉइन है। यहां पर इस पर मैंने लिखा हुआ है म्यूल Both side, यानी ये दोनों तरफ से म्यूल होना चाहिए अगर इस तरह से लिखा है तो, लेकिन वो समझेंगे कि दोनों तरफ से म्यूल कैसे है। और ये है कॉमन जो नॉर्मल होता है कॉपर निकल का सिक्का, ये वो सिक्का है। तो सबसे पहले इन सिक्कों को कॉइन होल्डर में से निकालता हूं, फिर बेहतर तरीके से आप भी समझ पाएंगे इन सिक्कों में आपको कैसे पता लगाना है कि कौन सा डाई variety है, कौन सा नॉर्मल कॉइन है। अब ये देखें, ये तीनों कॉइन हैं Jagathguru Sree Narayana Gurudev के, और ये वाले दोनों हैं स्टील कॉइन। एक बार रिवर्स साइड से इन दोनों स्टील कॉइन को देखें और ये देखें कि दोनों कॉइन रिवर्स साइड से आपस में मैच हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। क्या Jagathguru Sree Narayana Gurudev का जो पोर्ट्रेट है वो सेम दिख रहा है या कुछ अंतर इसमें दिख रहा है, चाहे वो फेस में हो या नोज में हो या और भी जो पूरा फेस का जो स्ट्रक्चर है, पूरी बनावट है, उसमें कुछ फर्क दिख रहा है नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर मैं एक कॉपर निकल का सिक्का यहां साइड में रख दूं तो स्टेनलेस स्टील और कॉपर निकल का ये जो रिवर्स साइड है और ये जो पोर्ट्रेट है, पूरा जो फेस है, ये पूरा मैच होता है। लेकिन इन दोनों स्टेनलेस स्टील के सिक्कों का रिवर्स साइड आपस में मैच नहीं होता है। ये बिल्कुल अलग है। ये पूरा पोर्ट्रेट अलग तरह का दिखता है, ये पूरा पोर्ट्रेट अलग तरह का दिखता है। तो यानी कि रिवर्स साइड इस वाले सिक्के पर ये जो म्यूल कॉइन है, इस वाले सिक्के पर कॉपर निकल की डाई स्ट्राइक हुई है, रिवर साइड, पोर्ट्रेट साइड, क्योंकि ये दोनों आपस में बिल्कुल सेम दिख रहे हैं। अगर आप बारीकी से देखोगे, नोज देखोगे, पूरा फेस देखोगे, जबकि ये स्टेनलेस स्टील का जो नॉर्मल सिक्का है ये बिल्कुल ही अलग दिख रहा है। यानी ये जो कॉमन सिक्का है ये नॉर्मल है, लेकिन इस वाले स्टेनलेस स्टील पर कॉपर निकल की डाई का इस्तेमाल किया गया है रिवर साइड। अब इस स्टेनलेस स्टील को एक बार दोनों वो दूसरी तरफ से देख लेते हैं, जिसको ओवर साइड कहा जाता है सिक्के की। अब ओवर साइड से ये देखें तो ये वाला है नॉर्मल कॉइन और ये वाला है म्यूल कॉइन। तो इनके एक बार अशोक स्तंभ का साइज देखें आप, एक बार अशोक स्तंभ इन सिक्कों के देखें आप, और अशोक स्तंभ जो आप देखेंगे तो ये देखेंगे कि जो म्यूल कॉइन है इसका अशोक स्तंभ बड़ा है। अशोक स्तंभ ये जो डॉटेड सर्कल है ये पूरा ऊपर तक जा रहा है और अशोक स्तंभ में उभरा उभार है देखने को मिलता है। इसमें बड़ा होने की वजह से ये अशोक स्तंभ जो डॉटेड सर्कल है उसके ऊपर तक जा रहा है, जबकि ये वाला जो अशोक स्तंभ है ये डॉटेड सर्कल से देखें कितना नीचे है। यानी दोनों अशोक स्तंभ को अगर आप कंपेयर करेंगे तो ये वाला अशोक स्तंभ बड़ा दिखाई देगा और चौड़ा भी दिखाई देगा, जबकि ये जो नॉर्मल कॉइन है स्टेनलेस स्टील का, इसका अशोक स्तंभ इस डॉटेड लाइन से नीचे दिखाई देगा और ये छोटा और चपटा भी है अशोक स्तंभ। तो ये नॉर्मल कॉइन कुछ इस तरह का दिखता है, यानी कि इसमें अशोक स्तंभ छोटा है और रिवर साइड कुछ इस तरह से ये पोर्ट्रेट देखने को मिलता है। लेकिन वहीं अगर हम इस म्यूल कॉइन की बात करें तो इसका जो अशोक स्तंभ है वो कॉपर निकल का जो पांच रुपए का सिक्का है उससे पूरा मैच होता है। ये देखें, यानी कि इस सिक्के पर दोनों तरफ कॉपर निकल के जो पांच रुपए की डाई है वो इस्तेमाल की गई है स्टेनलेस स्टील पर। एक बार रिवर साइड से देखें, ये स्टेनलेस स्टील है, ये कॉपर निकल है, तो रिवर साइड से देखें बिल्कुल सेम है। और अब ओवर साइड से एक बार देख लें, ओवर साइड से आप देखेंगे तो यहां पर भी बिल्कुल सेम है। अशोक स्तंभ, डॉटेड सर्कल, जो भी पूरा डिनोमिनेशन लिखा हुआ है सब कुछ एग्जैक्ट बिल्कुल बिल्कुल सेम है, ये कोई भी फर्क नहीं है। यानी अब ये जो म्यूल कॉइन है ये है both side mule coin stainless steel का। तो ये बड़ा खास सिक्का बन जाता है। और ये सिक्का देख सकते हैं मेरे पास यूएनसी कंडीशन का सिक्का है, और यूएनसी कंडीशन में ये बोथ साइड म्यूल कॉइन मिलना Jagathguru Sree Narayana Gurudev का स्टेनलेस स्टील का थोड़ा मुश्किल होता है। काफी जो कलेक्टर्स हैं उन्होंने सिक्का आम चलन से भी कलेक्ट किया है, लेकिन काफी मेहनत और मशक्कत के बाद ये बोथ साइड म्यूल कॉइन आम चलन से मिलता है स्टेनलेस स्टील का।
इन सिक्कों पर स्टडी करनी पड़ती है और स्टडी कर कर ये पता लगाना पड़ता है कि कौन सा रिवर साइड से म्यूल है, कौन सा Both side से म्यूल है। तो ये सारा जो है स्टडी का मटेरियल है। पहले सिक्कों पर स्टडी करनी पड़ती है। मैं देखता हूं काफी लोग सिक्के बेचने निकल देते हैं बिना जानकारी के। जब तक आपको अपने सिक्कों की जानकारी नहीं होगी, ना तो आपको उसकी अच्छी वैल्यू मिल पाएगी, ना आप उसकी सही वैल्यू पता लगा पाएंगे क्या कौन से सिक्के मार्केट में बिकते हैं। हमारे पास जो सिक्के हैं वो कॉमन है या वो महंगे सिक्के हैं जो मार्केट में कलेक्टर्स के बीच या एग्जीबिशन में जो महंगे बिकते हैं। तो बेचने से पहले, मैं काफी बार वीडियो में बचा, बता चुका हूं इस बात को, सिक्कों को बेचने से पहले उनकी जानकारी हासिल करें। बहुत सारे लोग हैं जो चिल्लर उठा के एग्जीबिशन में चल देते हैं क्योंकि उन्होंने कुछ फर्जी और फेक वीडियो देख ली है जिसमें गलत इंफॉर्मेशन दे दी जाती है किसी भी एक रुपए, पचास पैसे, पांच पैसे, दस पैसे के बारे में। लेकिन यूट्यूब पर कुछ सही चैनल भी है जो बिल्कुल सही जानकारी देते हैं, उस चैनल को फॉलो करें और ये देखिए क्या आपको जो जानकारी दी जा रही है वो जानकारी आपको हवा में तो नहीं दी जा रही है। हवा में मतलब कोई भी सिक्का दिखाकर आपको दस लाख, बीस लाख, पचास लाख ऐसे कीमत जो बताई जाती है और समाचार न्यूज चैनल की तरह नीचे हेडलाइन चला दी जाती है। तो आप अपने समझ से और सोच से भी ये समझे कि अगर कोई सिक्के की वैल्यू पांच लाख रुपए, एक लाख रुपए बता रहा है तो क्या वो ये रीजन भी बता रहा है कि इसकी वैल्यू इतनी क्यों है? क्या उसकी मिंटेज लो है, या कोई वो ओएमएस कॉइन है, या ट्रायल स्ट्राइक है, या कोई पैटर्न कॉइन है? ये सारा समझने का खेल है। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी तीन सिक्कों के बारे में, जिसमें स्टेनलेस स्टील और कॉपर निकल के कॉमन है और जबकि एक stainless steel both side mule coin है। अब बात करते हैं सिक्के की कीमत की। तीन सौ रुपए से लेकर और लगभग छह सौ रुपए तक इस कॉइन की कीमत जाती है यूएनसी कंडीशन में। अगर ये बिल्कुल यूएनसी कंडीशन में है आपके पास Both side mule coin, जिस पर स्टेनलेस स्टील पर कॉपर निकल की दोनों तरफ की डाई का इस्तेमाल किया गया है, तो ये यूएनसी कंडीशन में आपको छह सौ रुपए तक भी दिला सकता है। लेकिन सिक्कों पर पहले थोड़ी स्टडी करें। आज की ये वीडियो कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताना, और ये भी बताना कि ये आपके पास सिक्का है या नहीं है Jagathguru Sree Narayana Gurudev का स्टेनलेस स्टील का, जिस पर दोनों तरफ कॉपर निकल के सिक्के की डाई का इस्तेमाल किया गया है। तो नीचे मुझे कमेंट करके बताना, सभी के कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और ये जरूर बताना कि ये सिक्का आपको आम चलन से मिला या आपने ये किसी डीलर से या किसी एग्जीबिशन से खरीदा और कितनी कीमत में खरीदा, वो जरूर कमेंट करके बताना, क्योंकि उससे काफी लोगों को भी हेल्प मिलती है जब काफी लोग कमेंट रीड करते हैं। तो आज की इस वीडियो को यही खत्म करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।